वेल्कम बेहन आज आपका फिर्शी स्वागत है वोईस आप जेसल मेर अनपुर्णा पाक साला में तो आज मैं बनाने जारें बहुत ही हेल्दी दलिया तो हेल्दी दलिया मनाने के लिए हमने लिया है तो यहाँ पर मैंने लिया है एक बाउल गेहों का दलिया इस तरह से तो इसको हमने एक घंटे पहले भीगा दिया था तो यह है भीगा हुआ दलिया इसको हमने भीगो के इसका पानी निथार लिया है तो आप देख रहे हैं इसको हमने एक घंटे भीगोया है तो यह बहुत अच्छे से भीग गया है आप चाहे तो इसको ज्यादा भी भीगो सकती है आपको जल्दी बनाना है तो इसको रात को भीगो के रख सकते हैं तो यह एक ही सीटी में बन जाता है तो अब हम इसमें डा लिया है यहां okay मैने लिया है एक चम्मच मेर्च टाना मेथी घ्रीण वाली यह हमने वभाल ली एक ट dedic जो हमने बारीक काट लिया है दो हरी मिर्च वह हमने काट लिया है एन्च अध्रक काट पड़ा वू हमने किस लिया है ऑप किस एज़। तो यहां पर हमने एक कूकर रखा है गरम होने के लिए इसमें हम एक चमच घी डाल देंगे तो घी हमारा गरम हो गया है इसमें हम एक चमच राई डाल देंगे अगर हम इसमें अध्रक जो हमने किसा है तो हरी मेट राजर सिम्ला मेट और पता कोवी इस अपको हम अच्छे से मेट कर लेंगे गुल लेंगे इसको अच्छे से अब हम इसमें जो भीगा हुआ दलिया है वो डाल देंगे इसको हम अच्छे से घुल लेंगे यह बहुत ही टैस्ती बनता है और बहुत ही हेल्थी दलिया है यह और भीगने से यह बहुत जल्दी बन जाता है अब हम इसमें जो दलिया एक बाउन हमने ये वाला दलिया लिया था वही हम तीन बाउन पानी डाल देंगे इसमें थोड़ा पानी ज्यादा लगेगा यह थोड़ा पानी ज्यादा लेता है और इसमें सब्जिया है तो उस कारण भी थोड़ा पानी हम ज्यादा डाल रहे हैं अब हम आदा छोटा चम्मच इसमें हींग डाल देंगे और स्वाध अनुसार नमक और इसको उबाल आने पर हम इसको ढकन देंगे तो करीबन इसमें हम एक सीटी लगाएंगे क्योंकि यह भीगा हुआ है आएए अब हम देख लेते हैं एक सीटी हमारे आ गई है पहले हम इसको प्रेशर निकाल के देख लेते हैं अगर नई हुआ तो हम वापस एक सीटी और लगाएंगे तो हम देख लेते हैं दलिया हमारा बहुत ही अच्छे से एक ही सीटी में उबल गया है बहुत अच्छा से क्योंकि हमने इसको भीगा के रखा था इसलिए यह जल्दी हो जाता है अब हम इसमें जो उबली हुई मेथी है वो हमने बताई हरी मेथी दाना मेथी वो हम इसमें डाल देंगे टमाटर प्याज और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको यह सब जो है टमाटर प्याज और मेथी इसको हम सरफ बाप में ही पकाएंगे पांच मिनिट के लिए हम प्रेशर कोकर को बंद कर देते हैं और गैस को भी तो अब हम देख लेते हैं इसको तो हमारे प्याज और टमाटर मेथी भी अच्छे से पक गए है बाप में और इसका पानी भी सूप गया है अब हम इसमें जो पान में थी हमने बताए थी वो हम डाल देंगे तो आपने देखा बहुत ही अच्छा और बहुत ही स्वादिश्ट और बहुत ही हेल्दी दलिया हमारा बनके तयार हो गया है तो यह बच्चों को भी बहुत पसंद आता है ऐसा कलरफूल दलिया नहीं तो बच्चे छोटे बच्चे है जो दलिया नहीं खाते हम बड़े भी बहुत हो जाते हैं दलिया खाते खाते तो अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो हमारा दलिया बहुत ही अच्छा और श्वा कि अवान कि अवार